हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज हम बात करेंगे हिंदुस्तान के partition के बारे में। आखिर क्यों हमारा अखंड भारत देश partition के दौर से गुजरा, क्यों इसके दो टुकड़े कर दिए गए, क्यों पाकिस्तान बना, ऐसी कौन सी मजबूरी थी जिसकी वजह से देश के टुकड़े करने पड़े? जिस देश में अखंड भारत के सपने देखे जाते थे उसी देश को टुकड़े करने की नौबत क्यों आई? तो दोस्तों इसी के बारे में आज हम बात करेंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे वीडियो देखना आपको पसंद है तो जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलिए ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो partition था ये किसने किया? तो सबसे पहली बात तो ये सारी जो लाइन खींची गई वो ब्रिटिशों के द्वारा खींची गई। ब्रिटिशों के द्वारा मतलब किसने? तो साइरिल रेडक्लिफ के द्वारा। साइरिल रेडक्लिफ जो कि ब्रिटेन के रहने वाला था, जो कभी हिंदुस्तान नहीं आया था, जिसने सिर्फ एक मैप के आधार पर एक लाइन सी खींच दी और ये कह दिया कि अब ये पाकिस्तान होगा, ये हिंदुस्तान होगा। वहाँ पर जाकर ग्राउंड रियलिटी बिल्कुल नहीं देखी गई कि कौन से रीजन में एक्चुअली मुसलमान ज़्यादा है, कौन से रीजन में हिंदू ज़्यादा है। बस एक लकीर खींच दी गई और रातों रात लोगों को यह कह दिया गया कि आप अपना डेरा यहाँ से उठाएं और अपने अपने देशों में चले जाएं। यानी कि अब अगर आप मुस्लिम हैं तो यहाँ से उठकर पाकिस्तान चले जाएं, और वहाँ के जो हिंदू थे उनको खदेड़ दिया गया कि आप हिंदू हैं, ये पाकिस्तान है, आप हिंदुस्तान चले जाएं, जिसकी वजह से कुछ 21 लाख लोगों की जान चली गई। तो ये लाइन यहाँ पर आकर इसका पूरा स्टडी करके क्यों नहीं बनाई गई? तो इसका जवाब ये है कि वो उतना ज़्यादा उसके बारे में कंसर्न ही नहीं थे। वो आदमी ब्रिटेन में बैठकर एक मैप के सहारे ये लाइन खींचता गया। वो इंडिया में भी आने वाला था, लेकिन वो बीमार पड़ गया, जिसके बाद वो आया ही नहीं, और वहीं से उसने एक लकीर खींच दी, पाकिस्तान बन गया, हिंदुस्तान बन गया। तो ये बेसिकली अंग्रेज़ों की ये उसमें रोल था कि उन्होंने जो partition किया वो एक तो ठीक ढंग से नहीं किया, जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा वहाँ पर खून खराबा भी हुआ। दूसरा जो सबसे बड़ा रीज़न बना हिंदुस्तान और पाकिस्तान बनने का, तो वो ये बना कि जब 1941 में कांग्रेस ने ये रेजोल्यूशन पास कर दिया, क्विट इंडिया मूवमेंट उन्होंने चला दिया, तब अंग्रेज़ों ने उनको ये कह दिया कि ठीक है, जैसे ही वर्ल्ड वॉर ख़त्म होता है, वर्ल्ड वॉर टू, तो हम आपको पावर हैंड ओवर कर देंगे, यानी कि आपको फ्रीडम दे देंगे।
लेकिन जब ये सब कुछ हो रहा था तब जो देश के मुस्लिम थे उन्होंने कांग्रेस के सेक्युलरिज्म के ऊपर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन उठाने शुरू कर दिए। हालांकि कांग्रेस की नीति पहले से ही बहुत उदारमतवादी थी, यानी कि वो सेक्युलर्स तो पहले से थे ही, सेक्युलर थे वो पहले से, लेकिन उनके मंसूबों के ऊपर सवाल उठा उठाए जाने लगे, जिसकी वजह से वो उन्होंने ये दिखाने की कोशिश की कि हम कैसे सेक्युलर हैं, हम कैसे सबको सब कुछ देने की कोशिश कर रहे हैं और मुसलमान इस देश में माइनॉरिटी में होने के बावजूद भी कैसे हम उनको भी अपना पक्ष रखने का मौका देते हैं। तो इसी के चक्करों में कांग्रेस बहुत ज़्यादा ही उनके प्रति उदारमतवादी होगी कि हाँ, इनको अगर देश चाहिए अपना तो ये इनका ख्याल है, इनका ख्याल इनको रखने दो, इनका देश इनको दे दो, तो बहुत ही ज़्यादा सेक्युलर हो गए। ये भी एक रीज़न बताया जाता है जिसकी वजह से आगे चलकर partition हुआ। अगला जो मुद्दा है वो है मोहनदास करमचंद गांधी जी। तो इसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा डिबेट हुई है कि क्या वो एक्चुअल में partition के लिए ज़िम्मेदार थे या नहीं थे। कुछ लोग कहते हैं बिल्कुल नहीं थे, कुछ लोग कहते हैं थे। तो सबसे पहली बात तो उन्होंने ये कहा था कि अगर पाकिस्तान बनेगा तो मेरी लाश के ऊपर से बनेगा, लेकिन बाद में वो मुस्लिमों के प्रति इतने प्रो हो गए कि उनकी ही पाकिस्तान बनाने की मांग को वो वहाँ पर सपोर्ट कर बैठे। ऐसा उन्होंने क्यों किया? क्योंकि पहले से ही उनका मुस्लिमों के प्रति जो है वो इंक्लाइनेशन बहुत ज़्यादा था, तो उनको ये लगता था कि मुस्लिमों को वॉइस मिलना चाहिए, वो माइनॉरिटी में है। तो आगे चलकर यही बात हो गई कि उन्होंने भी इस partition को सपोर्ट वहाँ पर कर दिया। अगला सबसे बड़ा मुद्दा बना मुस्लिम लीग और जिन्ना। तो जिन्ना ने बेसिकली मुस्लिमों को ये कन्विंस कर दिया कि अगर ये पूरा देश अखंड रहता है तो हमें कोई से नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर अस्सी प्रतिशत हिंदू रहते हैं और हम सिर्फ बीस प्रतिशत हैं, तो हमारी कोई नहीं सुनेगा, गवर्नेंस के अंदर हमारा कोई वॉइस नहीं होगा। तो इसकी वजह से प्राइमरीली मुसलमानों ने आ, मुस्लिम लीग को ज़्यादा वोट दिए, लेकिन बाद में जिन्ना की जो खुद की एम्बिशन थी वो उसमें झलकने लगी कि उसको एक अलग देश बनाकर वहाँ पर हुकूमत करनी थी। इसकी वजह से जिन्ना जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमानों को ये भड़काता रहा कि अगर हमने अभी ये मांग नहीं रखी तो आने वाले समय में हम इस देश से विलुप्त हो जाएंगे, हम ख़त्म हो जाएंगे, तो हमें अपने आप को बचाने के लिए एक अलग देश की मांग करनी चाहिए। तो इसकी वजह से ही जिन्ना ने ये प्रोपेगेंडा फैलाया और फिर ये मांग को ज़्यादा जोर चढ़ गया। आगे चलकर जिन्ना ने जो हिंदू और मुस्लिम्स में जो क्लैशेस हो रहे थे उनको अपना हथियार बनाया। उसने ये कहा कि देखिए अभी यही हो रहा है आपके साथ में, कितना ज़्यादा डिवाइड हो चुका है, तो ये दोनों जो पंथ हैं, ये दोनों धर्म के जो लोग हैं, वो एक साथ एक देश में रह ही नहीं सकते, वो को एग्जिस्ट नहीं कर सकते हैं। तो इसकी वजह से मुसलमानों के लिए एक अलग देश का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये भी और एक कारण बन गया जिसकी वजह से एक पब्लिक सेंटिमेंट, मुसलमानों का एक सेंटिमेंट ऐसे बन गया कि हाँ, जो जिन्ना कह रहा है वो सही कह रहा है और हमें एक अलग ही देश की ज़रूरत है, तो इस देश का एक टुकड़ा हमारे नाम ही कर दिया जाए। इन सारे कारणों के अलावा एक कारण ऐसा भी दिया जाता है कि कांग्रेस जो थी वो बहुत ज़्यादा सत्ता के लिए बहुत उत्सुक हो गई थी, बहुत ज़्यादा लालची हो गई थी। इसकी वजह से उन्होंने partition की मांग को आखिरकार मंजूरी दे दी कि हाँ, आपको जो चाहिए वो हिस्सा आप ले लो, लेकिन इस पूरे इलाके के ऊपर हमें राज करना है। तो कहीं हम इनके नीति को अगर यहाँ पर विरोध कर देंगे, उनको अपोज कर देंगे, तो कहीं हमारे हाथ से सत्ता ना चली जाए। इसकी वजह से ऐसा कहा जाता है कि कांग्रेस उस मांग के ऊपर बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी दिखाने लगी, उनको सपोर्ट करने लगी। और ये भी कहा जाता है कि ये पर्सनल एम्बिशन भी थे जवाहरलाल नेहरू के कि उनको प्राइम मिनिस्टर बनना था, तो इसकी वजह से भी उन्होंने कहीं ना कहीं जिन्ना को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। तो दोस्तों, ये कुछ प्राइमरी रीजंस थे जिसकी वजह से ऐसा कहा जाता है कि इंडिया का partition हुआ। इसके ऊपर आपको क्या लगता है, क्या इसके पीछे कोई और रीजंस भी है? अपने रीजंस को कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखिएगा।